17 में हूँ आपके साथ मेनका चौधरी दूसरे चरण के लिए वोटिंग खत्म हो गई है यूपी की 8 सीट पर आज मतदान हुआ लाइन में लगे लोग ही अब वोट डाल सकेंगे 8 सीट पर 5 बजे तक 52.64 प्रतिशक वोटिंग हुई है अम्रोहा मिक की अगर बात की जाए तो यहां 61.89 फीसदी वोटिंग हुई शाम 5 बजे तक का ये आंकड़ा है वहीं मेरट की बात की जाए तो शाम 5 बजे तक 54.62 फीसदी मतदान बागपत में 52.74 फीसदी मतदान तो वहीं गाज़बाद में 5 बजे तक 48.2 एक फीसदी वोटिंग हुई है गौतम बुद्नगर में 51.66 फीसदी मतदान बुलन शहर में 54.34 फीसदी वोटिंग हुई है अलियगर में शाम 5 बजे तक 54.36 फीसदी मतदान हुआ पूरे देश की अगर बात की जाए तो 88 लोगसबा सीटों पर आज बोटिंग हुई है और वहीं उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो 8 लोगसबा सीटों पर आज मतदान हुआ पूरे देश की काउंटिंग होगी तब नतीज़े आएंगे लेकिन आज 8 सीटों पर जहां मतदान हुआ है परसेंटेज हम आपको दिखा रहे हैं शाम 5 बजे तक क्या वोट पर प्रतिशत रहा अभी जो कतार में लोग लगे हैं लाइन में लगे हैं वोट कास्ट कर सकेंगे नियूज 18 पर आप देख रहे हैं मतदान कितना हुआ शाम 5 बजे तक प्रतिशत में यह हम आपको दिखा रहे हैं बागपत बावन दश्मलों साच चार फीसिदी मतदान बागपत में हुआ है वही बात अगर हम गाज से बात की कर लें शेहरी इलाके हैं 48.2 एक फीसिदी मत में 54.34 पीसिदी मतदान हुआ है हलांकि अभी उन लोगों की काउंटिंग इसमें नहीं है शामिल जो अभी कतार में ही लगे जिन्होंने वोटकास्ट नहीं किया है अलिगर 54.36 पीसिदी मतदान हुआ है मतुरा 46.96 पीसिदी वोटिंग हुई है शाम 5 बजे तक यह आकड़ है अभी कई जगों पर लोकतार में लगे हुए हैं और ग्राउंड जीरो पर हमारे सहियोगी मौजूद हैं गाजयबाद से वराखान हमारे साथ मौजूद हैं अम्रोह से राजीव सिंग है मेरट से उमेश्रवास्तों हैं बागपत से पवन गौड है सब के पास बारी-बा सदान जारी है लेकिन आपके पीछे बिलकुल सन्नाटा दिख रहा है के लिए सीड चली गई लेकिन बोटरों में इस वार जो है उस्सा बहुत ज़्यादा दिखा नहीं था पिछले अगर लोग सवाचुनाव की बात करें तकरीवन पैंसट फीजदी मदान बागपत के अंदर हुआ था इस वार सिर्फ अभी तक अगर पांच बज़े तक क्या रिपोर्स की बात करें तो हुआ है बोटर्स में बहुत ज़्यादा उस्सा दिखाई नहीं दे रहा है हालांकि चुकि आक्रे जो है यो आरेलडी और बीजेपी का गटवंदन है तो संभवत है जो पृत करिया है जो निकल के आ रही है तमाम बोटर्स से बात कर रहे हैं तो कैसे मतदान के लिए जाए लेकिन चुनावायों की और से भी तयार्या की गई है यहां पर शेड लगाए गया है तम्बू लगाए गया है ताकि जो लोग आए जो कतार में खड़े रहे हैं उन्हें परेशानी नहों बावजूद इसके वोट परसेंटेस का ना बढ़ना य अब से बीजेपी का यहां पर दब दब आ रहा है इस बार जो लोगों का रुझान है कितनी बड़ी तादाद में लोग निकले वोट कास्ट करने के लिए क्या समझ में आ रहा है मेरेट हापूर लोगसबाद शेतर में बेहद दिल्चस्प मुकाबला बेहद रोमांचक मुकाबला देखने को मिला है यहां टीवी सीरियल रमायर के राम अरुन गोविल भारतियांता पार्टी के प्रतियाशी है और देवरत त्यागी बहुजन समाज पार्टी के प्रतिय परसेंट के ऊपर की परसेंटेज लाएगी और फर्स जीजन से पास होगी हाला कि जो पिछले बार का आंकला है 2019 का आंकला है वो सिस्टी से बहुत दूर है और ऐसा क्यों है आपके साथ जो लोग मौजूद है उनसे भी जरा जानने की कोशिश कीजए जी आम सीधा लोगों से बात कर लेते हैं और जानते हैं कि क्या कहेंगे यह बताईए कि आपने अपने मताधिकार का प्रयोग किया आप लोग बहुत उसाहित दिखें और प्रचंड गर्मी में भी आप लोग आए लेकिन पोलिंग परसेंटेज उतना नहीं भल पाया जितन पुद्दे क्या इशूज रहे जिनके अधार पर आपने आपने वोट को कास्त किया है और पॉलिंग परसेंटेज जो आना चाहिए था जिसकी रिक्वाइमेंट थी जिसको लेकर करके तमाम व्यवस्थाओं ने बहुत जागरुकता अभियान चलाए लेकिन पॉलिंग पर और इस रेस में आप फॉस्ट जिविजन से पास हुए है बहुत खुश है कि आपने अपने लास्ट मोमेंट प्ने मताजिकर का प्योग कर लिया बिलकुल बहुत खुश है और लास्ट में आके हमने बना क्योंकि दिन में बहुत गर्मी थी घर से निकलनी पाए तो अब शा ये लोगों की राय है लेकिन बड़ा सवाल यही है कि क्या वोट परसंटेज पिछली बार के मुकाबले इन सीटों पर जादा होगा या कम ही रह जाएगा अमरोहा से राजीव सिंग भी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए है राजीव यहाँ पर बीएसपी के दानिश अली जो अब कॉंग्रिस के हो गए है और बीजेपी के कमर सिंग तवर के बीश मुकाबला है बीएसपी भी त्रिकोणिय फाइट बना रही है दिल्चस्पी लोगों की दिखी इलेक्शन में या यहाँ पर भी शान्ती दिख रही है अगर अमरोहा की बात करें तो आज उत्वडिश के नव जिलों में से जिन आठ लोग सबासीतों में मददान चला है उसमें सरवाधिक मददान अमरोहा में ही हुआ हाला कि अगर अमरोहा में अब तक के पांच बजे तक की मददान प्रिसत की बात करें तो अम्रोह में 79.89 फीजदी 5 बजे तक मद्दान हुआ है हाला कि 6 बजे और उसके बाद कई बूतों पर ये सूचना आ रही है कि कुछ लोग लाइन में लगे हुए है क्योंकि चुनावायोग ने ये कहा है कि जो 6 बजे तक लाइन में रहेंगे उनका भी मद्दान कराया जाएगा लेकिन फिर भी अगर पिछले बार के चुनाव के मत प्रिस्त की तुलना करेंगे तो करीब करीब अभी भी 10% की कमी देखी जा रही है 2019 में 71.5 फीजदी मद्दान हुआ था कुछ लोग हमारे साथ मौजूद है जिससे हम पूछेंगे क्या करण है कि लोग इस बार बाहर महीं निकले जिस तरह पिछले कटाई का मुसम चला है गर्मी जादा है और रूची कम है मद्दान करने में लोगों होगी यही कारण गाज़ेबाद करो कर लेते हैं हमारे साथ की फरा वहां से मौजूद है फरा खासकर शहरी लाकों में वोट को लेकर मतदान को लेकर मतदाताओं के बीच और भी जादा उदासी इंता देखने को मिल रही है गाज़ेबाद में 50 पीसदी भी शाम पांच बजे तक वोटिंग नहीं हुई और तमाम कोशिशे प्रिशासन की वो लगता है धरी की धरी रह जा रही है आपने लोगों से बातचीत की किस तरह करोख है इनका बिलकुल देखिए अगर हम गाज़ेबाद की बात करें तो शेहरी वोटर्स पर बहुत जादा फोकस किया गया था इसी के लिए क अगर हम बात करें तो सिफ 48 प्रतिशत जो है वोटिंग हुई है पाच बेज तक और अगर हम 2014 की बात करें तो 56 प्रतिशत थी और 2019 की बात करें तो 55 प्रतिशत थी और उसी तरीके साब हम देख सकते हैं कि अब ये आशंका लगाई जा रही है कि उतना भी पूरा हो पाएग या नहीं तो वोटिंग परसंटेज बहुत जादा कम हुई है देखें यहां का मुकाबला जरूर दिल्चस्प है और लोगों का जो सिनारियो है वो बतला है और लोगों का साफ तोर पर ये कहना है अपने मुद्दों को लेकर उन्होंने काम को लेकर वोट किया है लेकिन मि वाजयबाल दिली से 60 सीट है और इसको हाई प्रोफाइल वीवी आईपी सीट का आ जाता है लेकिन जस तरीके से वोटिंग परसंटेज लगातार कम हो रही है ये निराशा जनक है और लोगों में उस तरीके से उत्सा देखने को नहीं मिला क्योंकि ये कयास लगाए जा रह गई जैसे धूब खत्म हो गई तो लोगों की संख्या जादा देखने को मिलेगी लेकिन ऐसा हुआ नहीं जबकि ये वीकेंड पर कई बार होता है कि माना जाता है कि लोग आराम करने के मोड में आ जाते हैं वो नहीं चाहते कि अपनी आराम में कोई खलाल हो उनके आराम मे लेकिन वीकेंड पर तो और वो भी तब जब तमाम शिक्षन सरस्थानों की बात करें या ओफिसल्स की बात करें हाफ डे की छुटी फुल डे की छुटी और उसके बाद भी वोट परसेंटिस का इस तरह से कम रह जाना ये चिंता का विशह ज़रूर है आप सभी का बहुत- इस वक्त पूरी चर्चा के लिए तस्वीरे हमारे दर्शे को तक पहुंचाने के लिए लेकिन चिंता यही है कि आखिर वोट परसेंटिस को बढ़ाया कैसे जाए चुनावायोक तमाम कोशिचे कर रहा है लेकिन वो कारगर होती साबित नहीं दिख रही है दूसरे चरण की वोटिंग के लिए लोगों में किस तरह का उत्साह दिखा ये भी हम आपको दिखा रहे है हाला कि वोट परसेंटिस जरूर नहीं बढ़ा लेकिन जो पहुंचे हैं वो देखिए वो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं ये कुछ मुख्य मुख्य चाहरे हैं आपके सामने टीवी स्क्रीन पर युवा से लेकर बुजूर्ग तक लोग दंत्रों को मजबूत करने के लिए बहार निकले और अशोक गहलोर जोदपूर में उन्होंने वोटकास्ट किया पी विज्यन जिन्होंने कंदूर में वोटकास्ट किया ओम बिल्ला कोटा में उन्होंने वोटक खड़े होकर जिन्होंने मतदान किया है वहीं बेंगलूरी में नारायन मूर्ती ने वोट कास्ट किया भागलपुर में की तस्वीर आप देखिए जहाँ पर नेहा शर्मा परिवार के साथ पहुंची वोट कास्ट करने के लिए युवा से लेकर बुज़ूर्ग तक वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे लोक तंत्र को मजबूत करने में अपना योगदान देने के लिए पहुंचे दूला दूलन के अलावा कई डिव्यांग भी वोट देने पहुंचे उन्ही पर ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं गाजियबाद में एक दूलहन धोलन गाड़ों के साथ मद्दान केंद्र के लिए निकली हाथ में वोटर कार लिए वो मद्दान करने पहुंची दूलहन को पोलिंग बूत पर देखकर दूसरे वोटर भी हैरान जरूर हुए अम्रोहा में दूलहा गाड़ी में सवार होकर वोट देने पहुंचा मद्दप्रदेश के सत्ना और बिहार के कटिहार में दूलहा दूलहन दोनों साथ में वोट देने आए मेरत में बुझुर दंपत्ती ने बड़ी मिसाल पेश की है दिल्ली के अस्पताल में भर्दी बुझुर वोटिंग के लिए मेरट पहुचे, उनके दोनों घुटनों की सरजरी हुई है, दमपत्ती का कहना था कि वोटिंग के लिए वो दिल्ली से मेरट पहुचे आपके भी घुटने का ऑपरेशन हुआ है, लेकिन मददान अरुश करना है, ये जोश है और ये जज़बा सब के अंदर होना चाहिए। कोटिंग के लिए उत्सा दिखाए दिया, बिहार के बाका में भी अलगी तस्वीरे सामने आई है, यहाँ पर एक बुज़ब मददान करने पहुचे, जो बीमार भी थे, ठीक से चल भी नहीं पा रहे थे। इस धंग से कहते हैं कि ये है मददान का जो है, वो लोक तंतर क्यों महान है। आमरोहा में एक बुज़ुर्ग महिला वीलचेयर में बैट कर मदान करने पहुची, पंचान अबे साल की उम्र में कड़ी धूप की चुनोतियों को भी पार कर लिया। गादियाबाद में बुज़ुर्ग महिला वॉकर की मदद से वोट करने के लिए पोलिंग बूत पर आई। दूसरे चलण में जम्मू की सीट पर भी बोटिंग होई। यहां के पोलिंग बूत पर एक दिव्यांग बोट देने के लिए पहुचा और जिम्मेदान नागरिक होने का करतब यान भाया। राजिस्थान के राज सुमन में भी लोगतर के पर पर लोगों का जोश हाई दिखा। धोल लगाडों के साथ रामीर वोटिंग के लिए पोलिंग इस्टेशन पहुचे। राजिस्थान के बाड मेर में लोग बस और ट्रेनों में दूसरी जगा से अपने मदान शेत्र में वोट करने के लिए पहुचे। पर्यावर्र सुरक्षा की जागरुपता के लिए कई जगों पर ग्रीन पोलिंग भूब भी बनाए गये हैं। प्लास्टिक मुक्त समाज का संदेश दिया गया। ब्यूरो रिपॉर्ट न्यूज एटीं। लोगसबर चुनाओं के दूसरे चरण में 88 सीट पर प्रत्याशियों का इम्तिहान हैं। इन सीट पर कई दिगजों के खस्मत भी डाव पर लगी है। केंद्रिय मंत्री से लेकर विपक्ष के बड़े नेता तक शामिल हैं। खुद वोट देने आए और लोगों से भी इन्होंने वोट डालने की अपील की। इसे पर एक रिपॉर्ट आपको दिखाते हैं। इसमें राजमिती के कई दिगज हुंकार भर रहे हैं। जिसमें केंद्रिय मंत्री से लेकर के विपक्ष के बड़े नेता शामर हैं। लोकसवा स्पीकर ओम बल्ला कोटा सीर से चुनावी मैदान में उत्रे हैं। बड़ डालने के बाद कहा राजस्थान में बिजेपी सभी सीटे जीतेगी। विपक्ष पर वार किया। मोदी जी ने देश के अंदर जो एतियासी काम के हैं। पैसले के निर्ने के देश के आगे बढ़ाया, देश की तागत दिये, नहीं दिशा दिये। इस और आगे का रोड में बनाया, इसलिए और लोगों का विश्वास ब्रोसा मुदी जी के पति बढ़ाया। इंडिया गडबंदन आप मानते हैं के मुकाबले में हैं। मंतरी गजेल सिंग शिखावत की प्रतिष्ठा दाव पर लगी है, जोदपूर से वो चुनावी ताल ठोक रहे है, गजेल सिंग शिखावत भी मतदान के लिए पहुचे। कॉंग्रिस प्रत्याशिया करण सिंग वो कह रहे हैं कि जिस तरह से आप 2047 में विक्सित भारत की बात कर रहे हैं, वो ऐसी तरह से सुर्ग तक सोने की सीड़ी बनवा देंगे। देखे इस तरह का जूट बोलने की राजनेती शायद वही करते होंगे कि सोने की सीड़ी चड़ाएं या आलू से सोना निकालें। बारतिय जन्ता पार्टी नरेंद्र मोदी जी के नेतरतु में इस संकल्प के साथ में काम कर रहे हैं कि हम भारत को विक्सित बनाएंगे। और आज़ादी के सौ साल पूरे होने तक 2047 तक भारत विक्सित भारत होगा। हेमा मालनी मतुरा सीड से लगता दो बार सासद है और तीसरी बार भी उन्होंने जीत की उमेद चताई है। मतुरा से बीजेपी प्रताशी हेमा मालनी को सुन रहे थे आप जिनका एकना है कि हम जीत को लेकर पूरी तरीके से आश्वस्त हैं। जीत के हैट्रिक लगेगी और विपक्ष कहीं नजर नहीं आ रहा है बीटे दस बरस में जो काम उनकी तरफ से किया गया है उनको भरोसा है कि उसी काम पर जनता मुहर लगाएगी। मेरट सीट हाई प्रोफाइल बन गई है रामाड के राम और बीजेपी के प्रत्याशी अरुड गोविल का इमतेहान है। मतलब हमारे दिल में कुछ और हम कहें कुछ और ये काम मैंने कभी जिन्तिगे में किया भी नहीं और मैं अभी भी नहीं करना चाहता है कि कोई जरुवत नहीं है उसकी करने की ताकि लोगों को समझ में आए कि जो मैं कह रहा हूं I mean it तो उससे फर्क पढ़ता है बहुत गौतम बुद्धनगर से बीजेपी ने महेश शर्मा को उता रहा है महेश शर्मा का कहना है कि लगतार तीसरी बार बीजेपी की सरकार बने जा रही है देखे मैं आशरस्त हूँ कहा प्रधानमंत्री जी ने सिकाया उत्साह रहना चाहिए अती उत्साह नहीं हमारी पार्टी का पूरा कैड़ा पार्टी के कारकरता चुनाव को पूरी संजीदगी से पूरी मांदारी से ले रहे हैं अलिगर से इसासद सतीश गौदम नफिर से विजपी की जीत के रिए आश्वस्त दिखाई दिए अम्रोहा से कॉंग्रेस ने दानिश अलिको चेहरा बनाया है दानिश का कहना है कि यहां से उनकी जीतते है महराश की अम्रावती सीट से विजपी ने नवनीत राना को उमिद्वार बनाया है नवनीत ने बड़ी जीत का दावा किया है देजस्वी सूर्या ने भी मतदान किया कॉंग्रेस के सांसत शशी धरूर तिर्वनपूरन में मतदान करने पहुचे इसे बीच बड़ी खबर ब्रिजबूशन सिंग को दिल्ली कोट से जटका लगा इस मामले में आगे की जाच कराने की आचिका खारेच हो गई है ब्रिजबूशन के खिलाफ आरोपते कर दिये गए कोट अब सात मई को अपना फैसला सुनाएगा ब्रिजबूशन सिंग ने दावा किया था कि घटना के दिन वो भारत में नहीं थे राउज एवन्यू कोट का ये मामला है आगे की जाच कराने की याचिका खारेच होई है ब्रिजबूशन को एक बड़ा जटका लगा है एक तरफ वो इस उम्मीद में है कि उन्हें उम्मीदवार के तोर पर बीजबी उतारेगी चुनाव मैदान में उनके नाम की एनाउंस्मेंट अभी तक नहीं हुई उनकी सीट पर और दूसरी तरफ अदालत सीट पर बरेली सिदे लिए चलते हैं जहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी पहुच चुके हैं प्रधानमंत्री के रोड़ शो को लेकर लगबग डेढ किलोमेटर की ये दूरी है जो प्रधानमंत्री को तै करनी है और इस गोरान बड़ी संख्या में बीजेपी के कारेकरटा आम जनता प्रधानमंत्री के इंतजार में बरेली के सड़कों पर मोजूद है पीम मोधी रोड़ शो करेंगे सीम योगिया अद्दतनात उनके साथ मोजूद होंगे ये सीधित अस्वीरें बरेली की हम आपको दिखा रहे हैं जहांपर आप सब्सड़क के दोनों तरफ लोगों की कतार बीज़पी कारेकरताओं की कतार देख पा रहे हैं बड़ी तैयारी की गई है प्रधान मंत्री के रोट्शों को लेकर पार्टी की ओर से जगा जगा पर बीजेपी कारे करताओं की ओर से पुष्प वर्षा भी की जाएगी यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए तुरन लोटेंगे बने रहमारे साथ